यहिन प्यारे बिच्चों स्वागत है आपका आपके अपने प्रिवार भारत्वस क्लासिस में तो प्यारे बिच्चों हम सभी प्रते दिन सुभा नो बजे GKGS की लाइफ क्लासिस करते थे और कुछ टेक्निकल इसू के कारण आपकी यह क्लासिस नहीं हो पारी थी तो आपको यह क्लासिस रिकोर्डिड मिला करीगी कुछ दिनों तक फिलहाल तो इस टॉपिक्स में हम लोग कर रहे थे भारत के प्रधान मंत्री और राश्पती जिसमें पिछले वीडियो में मैंने आपको भारत के राश्पती के बारे में पुरा इस्तार से बताया था मैं पुरासि बारे में हम इस वीडियो में चर्णा करने वाले हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे अपने-पने दोस्तों को share कर देंगे इसकी पीडिये अपको हमारे official telegram channel पर मिल जाएगी telegram channel का link description में तो आपने अभी तक join नहीं किया है तो join कर लीजिए सभी classes के लिए महत्पूर्ण है बच्छा आप class 5 से लेकर 10, 12 या किसी competition की द्यारी कर रही हो सभी के लिए महत्पूर्ण है भारत के परधान मंत्री तो सभी के नाम हमको यहाँ पर देख लेना है तो सभी के नाम हमको यहाँ पर देख लेना है ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पर होते है जुआहर लाल नहरू भारत के परथम परधान मंत्री पंडित जुआहर लाल नहरू है 15 अगस्ट 1947 से 27 माई 1964 तक यहाँ पर यह 16 साल 286 दिन याद रखेंगे 16 साल 286 दिन के लिए परधान मंत्री बने थे दूसरे थे लाल बहादूर सास्त्री एक वर्ष और दोशो शोला दिन याद रखना है एक वर्ष दोशो शोला दिन के लिए बने थे इसके पहले यहाँ पर परधान मंत्री जो थे गुलजारी लाल नंदा यहाँ पर जो इसके बीच जो परधान मंत्री बने थे वे कायर वाहग परधान मंत्री बने थे ठीक है तो उनका क्रम आपको नहीं याद रखना है सिदा याद रखना है कायर वाहाग जो नाम था गुलजारी लाल नंदा मातर तेरा दिनों के लिए परधान मंत्री बने थे कायर वाहाग परधान मंत्री तो दूसरे हो जाते हैं लाल बहादुसास्त्री तिसे नंबर पे आते हैं इंद्रा गांधी ठीक है तिसे नंबर पे आते हैं इंद्रा गांधी जो 24 जनवरी 1966 से 24 मार्च 1977 तक परधान मंत्री पर रहती है 11 साल और 69 दिन ये परधान मंत्री रहते हैं इसके बाद आते हैं बोरार जी देसाई 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई 1989 तक ये परधान मंत्री रहते हैं इनका यदि समय पूछा जाए तो दो साल 126 दिन तक परधान मंत्री पर रहते हैं अगले हो जाते हैं चोद्री चरन सिंग ठीक है चोद्री चरन सिंग 28 जुलाई 1989 से 24 जनवरी 1980 तक 170 दिन केवल 170 दिनों के लिए ये प्रधान मंत्री रहते हैं फिर से यहां पेंद्रा गांधी की सिरकार हो जाती है जो 14 जनवरी 1980 से 31 अक्टूबर 1984 तक प्रधान मंत्री रहती है ये इस बार 4 साल और 291 दिन तक ये प्रधान मंत्री बने रहती है इसके बाद फिर आते हैं राजीव गांधी राजी गांधी जो हैं वो 31 अक्टूबर 1984 से 31 अक्टूबर 1989 तक ये परधान मंत्री रहते हैं 5 साल 32 दिन याद रखना है 5 साल 32 दिन तक ये परधान मंत्री रहते हैं इसके बाद अगले हो जाते हैं विश्वनात परताप सिंग विश्वनात परताप सिंग के बारे में याद रखना है कि ये 2 दिसंबर 1989 से 10 दिस नुवंबर 1990 तक ये रहते हैं मातर 343 यानि पूरे एक साल के लिए भी नहीं 343 दिन के लिए ये परधान मंत्री रहते हैं उसके बाद आयते हैं चंदर सेखर जी जो 1990 से 1991 मातर 223 दिन तक 10 नुवंबर 1990 से 21 जून 1991 तक ये परधान मंत्री पत पर रहते हैं उसके बाद अगले परधान मंत्री होते हैं नर्सिंग राओ या फिर इनका नाम याद रखते हूं पी वी नर्सिंहा राओ 21 जून 1991 से 16 माई 1996 तक 4 साल 330 दिन तक ये परधान मंत्री पत पर कारत रहते हैं 11 नंबर पर याद रखना है अटल बिहारी वाजपई अटल बिहारी वाजपई को यहाँ पर इंपोर्टेंट मार्क परेंगे क्योंकि यहाँ पर एक पिक्चर भी बर रही है इनके बारे में याद रखना है कि 16 माई 1996 से 1 जून 1996 मादर 16 दिन के लिए ये परधान मंत्री यहाँ पर बनते है ठीक है सबसे कम परधान मंत्री गुलजारी लालनन्दा है उसके बाद ये 16 दिन के लिए यहाँ पर बर रहे है इसके बाद आगे हैं HD देव गोड़ा 1 जून 1996 से 21 अप्रेल 1997 तक 326 दिन के लिए ये परधान मंत्री रहते हैं 13 नंबर पर फिर आगे आजाते हैं इंद्र कुमार गुजराल जो की यहाँ पर आपको कारिकार इनका याद रखना है 21 अप्रेल 1997 से 19 मार्च 1998 तक 332 दिनों के लिए ये परधान मंत्री रहते हैं अगले नंबर पर आजाते हैं अटल बिहारी वाजपई जो 19 मार्च 1998 से 22 माई 2004 6 साल 64 दिन पहली बार यहाँ पर बने थे तो मादर सोला उसके बाद जब दूसरी बार बने तो 6 साल 64 दिनों के लिए ये परधान मंत्री रहते हैं इसके बाद आजाते हैं अगले मन मोहन सिंग 22 माई 2004 से 26 माई 2014 तक 10 साल 2 दिन के लिए ये परधान मंत्री रहते हैं शोल्वे नंबर पर आ जाते हैं नरेंदर मोदी जो कि 26 माई 2014 से अब तक नरेंदर मोदी जी है ठीक है तो ये थे भारत के सभी परधान मंतरी आपने इस वीडियो में सभी परधान मंतरी के बारे में उनकी कारिकाल बार में शोल्वे